दोस्तों, ये एक व्यूअर चॉइस video है और इस video में हम बात करेंगे icici bank के iwish account के बारे में। इसमें जो न्यू अपडेशन है, जो चेंजेस आई हैं, उसके बारे में हम डिटेल में कवर करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को और जानते हैं न्यू अपडेशन के बारे में। दोस्तों, उसके लिए आपको आई मोबाइल पे अपना आई मोबाइल ऐप लॉगिन करके ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको एक लेफ़्ट साइड पे स्वाइप कर देना है। जैसे आप स्क्रीन स्वाइप करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा R D I wish recurring deposit या फ्लेक्सिबल आर डी के नाम से आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन दिख जाएगा। अगर आप पहली बार ऑप्शन बना रहे हैं तो यहाँ पे आपको फोर एटी फोर जो रुपीज़ दिख रहा है, अकाउंट दिख रहे हैं, ये नहीं दिखेंगे, आपको केवल नीचे ये ऑप्शन दिखेंगे। आपको इन नीचे जो पांच ऑप्शन दिए हैं उनमें से किसी एक पे क्लिक कर लेना है। अगर आप कार के लिए विश मांगते हैं तो कार के लिए, अदरवाइज़ आप सेलिब्रेशन पे क्लिक करिएगा। जैसे आप सेलिब्रेशन पे क्लिक करेंगे तो आप अकाउंट क्रिएट करने के प्रोसेस में चले जाएंगे। ठीक इसके नीचे एक इंस्टेंट iwish option भी दिख रहा होगा। इसका मतलब यह है कि आप पचास हज़ार की एक one time fifty thousand deposit करके एक RD account खोल सकते हैं, बट आप इसको इग्नोर करेगा। अब इसके साथ कुछ चीज़ें जानना आपको बहुत ज़रूरी है, जैसे आप मिनिमम इसमें पाँच हज़ार मैक्सिमम पचास हज़ार पे आप डिपॉजिट कर सकते हैं, टेन्योर सिक्स मंथ और मैक्सिमम आपको पाँच साल यानी सिक्सटी मंथ के टेन्योर देखने मिलेगा। मैक्सिमम आप इसमें पच्चीस अकाउंट खोल सकते हैं, ये आपको ध्यान देना ज़रूरी है। अगर इंटरेस्ट रेट की बात करें तो जनरल के लिए इसमें मैक्सिमम आप पाँच साल के अंदर फाइव पॉइंट थ्री फाइव देखने को मिलेगा, मिनिमम थ्री पॉइंट फाइव है। ये अपडेशन होती रहती है, तो ये जब आप लेंगे तो आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। अगर आप एक साल का आप पाँच हज़ार रुपये डिपॉजिट करते हैं और आप उसको टाइम पे नहीं कर पाते, आप प्री मेच्योर अगर उसको विड्रॉल करते हैं तो आपको इसमें panelty देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव या एक परसेंट तक का देखने को मिलेगा। अब चलिए जानते हैं कैसे आपको अकाउंट ओपन करना है। तो उसके लिए आप किसी भी एक ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए, चाहे कार या सेलिब्रेशन। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना iwish account का नाम लिखना होगा, जिस नाम से आप इसको खोलना चाहते हैं। कुछ भी लिख सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। और अमाउंट सेलेक्ट करिए, कोशिश करिए मिनिमम पाँच हज़ार से स्टार्ट करें, ज़्यादा अमाउंट ना डालें। उसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके उसकी पूरे डिटेल्स मिल जाएंगी। आप चाहे तो मंथ को बढ़ा भी घटा भी सकते हैं। यहाँ पे माइनस और प्लस का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे आपको ये टोटल अमाउंट पता चल जाएगा, कितना इन्वेस्टमेंट करना है, कितना आपको इंटरेस्ट मिलेगा, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। सारी चीज़ें आप चेक कर लीजिए। आप मंथ को भी कन्वर्ट कर सकते हैं। साथ साथ आपको एक नीचे ऑप्शन दिखेगा फोर्टीन डेज़ वाला। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपकी जो पेमेंट है, यानी कि अगर आप पंद्रह तारीख को सिलेक्ट करते हैं तो चौदह तारीख को पहला अमाउंट कटेगा उसका आधा, और पंद्रह तारीख को उसका आधा कटेगा, टोटल अमाउंट जो होगा उसके इक्वल हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कर देना, टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करके स्टार्ट iwish option पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो ये बहुत सिंपल है, इस तरह से आपका ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा और व्यू ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे उसको आप मैनेज भी कर सकते हैं। आप उसमें जो डेट सेलेक्ट करेंगे उसी डेट के अंदर आपके अकाउंट से पैसे ऑटोमेटिकली डेबिट हो जाएंगे। तो दोस्तों ओवरऑल ये थी video. अगर आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा। Thank you so much यहाँ तक बने रहने के लिए।